हेलो स्टुडेंट्स आज मैं आपको विंदू 7 के फीचर्स बताऊंगी देखिए विंदू 7 के फीचर्स देखने लिए हम स्टार्ट बटन पर जाएंगे स्टार्ट से हम सर्च पर जाएंगे सर्च कॉलम में हम लाइबरेरी नोट करेंगे लाइबरेरी हमारा option आ गया इस पे हम click करेंगे इस पे click करने के बाद हम देख रहे हैं हमारी library में क्या-क्या है इसको मिया से full paste कर सकते हैं देखे इसमें documents है music है picture है video है तो हम इससे background भी change कर सकते हैं जिस system music है system का ये सब है देखिए इसमें simple picture इस type से आ रहे हैं अब यहां से इसे open कर लेंगे आप देखिए जो भी हमें background लगाना होगा उस पे हम click करेंगे right click करेंगे right click करने के बाद आप देख रहेंगे सबसे उपर आ रहा है set as desktop background हमें desktop background set करना है तो हम इस पे click कर देंगे इस type से देखते हैं हमारा desktop background change हो चुका है अब हम आपको और भी option बताएंगे इसमें right click करने के बाद देख रहे हैं set as desktop background आ रहा है edit आ रहा है इसे edit करना है print आ रहा है print करना है preview आ रहा है ठीक है इस type से यह option आ रहे है students अब हम इसमें देखेंगे यह file है file में हमारा edit वगरा यह हमारा edit है undo, redo, cut, paste इसकी सारी short form भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी next video भी मैं बनाऊंगी practical key thank you have a nice day